नमस्कार दोस्तों, Bankers Point में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। J&K Bank की जो 1850 वैकेंसीज हैं इनका notification आया है और इसका जो प्रॉपर notification आएगा वो तो 20 जून को आएगा। अभी एक शॉर्ट notification आया है, तो अभी 20 जून तक हमें वेट नहीं करना चाहिए, उससे पहले ही तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए क्योंकि एग्ज़ाम हो सकता है बहुत ही जल्दी भी हो जाए। तो उसके अंदर बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करूंगा, जैसे इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं, आप लोगों की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, जिन्होंने पहले फॉर्म भर दिया था, ये क्या एग्जाम एक बार 2018 के अंदर इसका notification आया था, मैंने भी notification डाला था Youtube के ऊपर, तो उस टाइम पे ये एग्ज़ाम कैंसिल हो गया था। अभी ये दोबारा आ रहा है, तो पुराने वाले स्टूडेंट्स का क्या होगा, किस तरीके से होगा, वो भी हम लोग देखेंगे। Exam pattern का, प्री का क्या होगा, मेंस का क्या होगा, syllabus क्या होगा, ऑल सब्जेक्ट्स का प्री और मेंस दोनों का हम लोग देखने वाले हैं। और कैसे तैयारी करनी है आप लोगों को, किस तरीके से प्रिपेयर करना है, मैं टॉपिक वाइज यहाँ पे इसमें बताने वाला हूँ। एक एक टॉपिक के बारे में जब मैं syllabus डिस्कस करूंगा तो मैं आपके साथ में इस चीज़ को डिस्कस करूंगा कि आप लोग किस तरीके से इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। लास्ट में मैंने एक पॉइंट यहाँ मेंशन करना भूल गया, लास्ट में आपको Mock test के बारे में बताऊंगा कि आपको Mock test की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। तो सारे लोग स्टूडेंट्स को आजकल ये नहीं पता कि Mock test को कैसे अच्छे से अपनी तैयारी को बेहतर करने में काम में ले सकते हैं, क्या क्या पॉइंट्स को ध्यान में रखना है Mock test को देते टाइम, प्रैक्टिस करते टाइम, उन चीज़ों को भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो ये पूरा एक ओवरव्यू मैंने आज आप लोगों को इस वीडियो का मकसद का बता दिया है। अब देखो, सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि ये जो इंपॉर्टेंट डेट्स में अभी हमें Exam dates नहीं पता है, एक डिटेल्ड notification आपका 20 जून 2020 को आने वाला है, ठीक है। तो उसके आधार के ऊपर सारी चीज़ें डिसाइड होंगी। लेकिन अभी मैं 2018 वाले notification को एक आइडिया लेते हुए वहाँ से मैं आप लोगों के साथ सारी डिस्कशन करूंगा चीज़ों की। लेकिन अगर मान लो थोड़ा बहुत माइनर चेंज मान लो तो हो भी जाता है, जो मैं बताऊंगा आज की वीडियो में, उससे तो उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा कोई भी, हम उसको उस टाइम पे करेक्ट कर लेंगे। लेकिन तैयारी को तो आज से जारी कर सकते हैं ना, टॉपिक्स तो वही रहने वाले हैं, maths reasoning वही रहने वाला है, तो अपनी Strategy अभी से हम लोगों को बना के चलनी पड़ेगी। अभी से तैयारी करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि लोग बहुत टाइम से कर रहे हैं। अगर आपने अभी तक नहीं स्टार्ट किया तो फिर आप बाकी लोगों से पीछे रह जाएंगे, इसलिए जल्दी जल्दी तैयारी करना स्टार्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो 20 तारीख तक का हम वेट नहीं करेंगे, कुछ अपडेट होगा तो मैं आपको चैनल पे आके जरूर से इसमें बताऊंगा। देखो भाई, सबसे पहले मैं बता देता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता देता हूँ, तैयारी कैसे करनी है, क्या करना है, क्या पढ़ना है, वो सारा बताऊंगा मैं। पहले छोटी छोटी जो बातें इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए कि जिन भी लोगों ने 6/10/2018 को जो notification निकला था, ठीक है, उसके अंदर जिन्होंने मतलब जो जिन्होंने भी अप्लाई कर दिया है, ठीक है, उनको फ्रेशली नया एप्लीकेशन फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, और उनको एलिजिबल है, उसके अंदर कोई भी उसके अंदर दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे लिखा हुआ the candidate who had already applied pursuant not to notification dated 6/10/2018 shall be eligible for the new recruitment process without any changes in their eligibility criteria and need not to submit the application form afresh, यानी कि दोबारा से भरने की आपको जरूरत नहीं है।
उसके बाद में देखो क्वेश्चन बोला गया है the candidate who are resident of Ladakh, Ladakh जो अभी जो हमारा लद्दाख और जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी बन गए हैं अलग अलग, ठीक है। तो यूनियन टेरिटरी में जिन्होंने लद्दाख वालों ने जिन्होंने फॉर्म भरा था उनको इंडिविजुअली यहाँ पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, सेपरेटली उनको नोटिफाइड कर दिया जाएगा मेल आईडी के ऊपर या फिर उनका जो भी कॉन्टैक्ट नंबर लिया गया था उसके ऊपर कि उनके साथ में क्या प्रोसेस होगा। तो उसके लिए आप लोगों को पर्सनली जो भी आपने इन्फॉर्मेशन दी होगी जो लद्दाख से हैं वो वहाँ पे रेफर करिएगा, ठीक है। और बाकी जो जे एंड के स्टेट से हैं उन्होंने अगर फॉर्म भर रखा है पहले से 2018 notification में, तो दोबारा कोई फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, आप तो बस एग्जाम की तैयारी में लग जाओ। अभी जो नए स्टूडेंट हैं जिन्होंने पहले फॉर्म नहीं भरा था, अभी जो नए स्टूडेंट ग्रेजुएट्स हुए हैं उनको भी मौका दिया गया है, तो उनके फॉर्म दोबारा से भरने चालू होंगे। डेट्स क्या होंगी शायद 20 जून को हमारे पास में पता लग जाएगा एग्जाम डेट क्या होगी और फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लो, देखो साढ़े तीन सौ, थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी पोस्ट है ना वो पीओ की है यहाँ पे, ठीक है। तो इसे 350 पोस्ट के पोस्ट के अंदर आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन और आप लोगों की 1 अप्रैल 2020 के हिसाब से एज की क्वालिफिकेशन, देखो ये दोनों चीज़ें मैं आपको दोबारा से कंफर्म कर रहा हूँ। जिन्होंने पहले फॉर्म दे दिए भर दिया था उनको ना तो एज की सोचनी है ना ऊपर वाले की सोच, कुछ नहीं सोचना है, उनको एग्जाम तैयारी करनी है, वो एलिजिबल हैं एग्जाम के अंदर। उनके लिए एज भी ये नहीं कि एज अगर आप लोग एज ओवर हो गया तो भी कोई दिक्कत होगी, क्योंकि उसमें साफ लिखा गया है कि पहले जिन्होंने अप्लाई कर दिया वो एलिजिबल हैं बस उस, उस notification के हिसाब से। तो उनको कुछ नहीं देखना है इसके अंदर, उनको वो लोग जो जिन्होंने पहले फॉर्म भर दिया वो आगे देखिएगा किस तरीके से आपको तैयारी करनी है, ठीक है। ग्रेजुएट होना चाहिए इसके अंदर, कोई और ज़्यादा स्पेशल क्वालिफिकेशन नहीं है, ठीक है। और मिनिमम एज 20 ईयर्स की होनी चाहिए और मैक्सिमम एज 32 ईयर्स की होनी चाहिए। और रिलैक्सेशन कुछ मिलता है एज के अंदर, वो आपको उसकी जो डिटेल्स होगी वो 20 जून वाले notification के अंदर आप लोगों को मिलेंगी। तो अभी के लिए ये है। फिर आगे मैं अगर बात करूँ क्लर्क के लिए जो 1500 पोस्ट है आप लोगों की, ठीक है, उसमें भी वही ग्रेजुएशन चाहिए आप लोगों को एनी डिसिप्लिन में। मिनिमम एज 20 ईयर है, मैक्सिमम एज 30 ईयर है, यहाँ पे डेट्स भी दी हुई हैं आप लोगों को, तो वो आप देख सकते हैं। और रिलैक्सेशन है वही आप लोगों का 20 जून वाले notification के अंदर जो आने वाला है उसके अंदर आएगा कि क्या रिलैक्सेशन आप लोगों को दिया गया है। अब ये तो छोटी छोटी बातें हो गई, आप लोग सारे समझ सकते हैं notification को देख के। अब हम लोग आ जाते हैं सीधा हमारे Exam Pattern के ऊपर। ये जो Exam Pattern है मैं अकॉर्डिंग टू 2018 notification, ठीक है, उसके हिसाब से बता रहा हूँ। तो आप लोग एक बार जब 20 जून को notification आए तो उसमें दोबारा कंफर्म करेंगे, कुछ चेंज होगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। लेकिन 90% से बहुत चांसेस यही है, मैक्सिमम चांसेस यही है कि Exam Pattern यही रहने वाला है आप लोगों का, ठीक है। तो उसके अंदर कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं होने, क्योंकि बाकी एग्जाम्स में ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं हुए रिसेंटली, यही पैटर्न रहता है प्री का, तो यही पैटर्न आपका यहाँ रहने वाला है, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा चेंजेस होने की बिल्कुल भी संभावना नहीं है। अगर कुछ होगा तो फिर अभी आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, वैसे निश्चिंत रहो कोई चेंजेस नहीं होगा, यही पैटर्न रहने वाला है। प्री में देखो इंग्लिश, न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि मैथमेटिक्स और reasoning, तीन आपके सब्जेक्ट आएंगे। 30 क्वेश्चन आप लोगों के maths इंग्लिश के आएंगे और 30 ही मार्क्स के होंगे। और इसमें आपको इंडिविजुअल 20 मिनट मिलेगा, मतलब 20 मिनट में आपको इंग्लिश ही करना है, उस 20 मिनट में आप दूसरे सब्जेक्ट्स नहीं कर सकते हो।
ऐसे न्यूमेरिकल एबिलिटी में 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के 20 मिनट इंडिविजुअल टाइम है। ऐसे reasoning का 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स 20 मिनट के अंदर टोटल 100 क्वेश्चन हो जाएंगे, 100 मार्क्स के, और एक घंटे का आपको टाइम मिल जाएगा। लेकिन एक घंटे का ओवरऑल टाइम आप लोगों को ऐसा नहीं है किसी भी टाइम में कोई सब्जेक्ट करो, 20-20 मिनट के अंदर इसको तीन भागों में डिवाइड कर दिया गया है, ठीक है। और ये 2018 notification के हिसाब से। इसमें एक बात है, ये प्री का जो पीओ भी है, पीओ का हो ले लो चाहे आप क्लर्क का ले लो, दोनों का ही यही पैटर्न है आप लोगों का प्री एग्जाम का। लेकिन अकॉर्डिंग टू 2018 notification clerk का जो प्री एग्जाम है वही होने वाला है, एक ही एग्जाम होगा, इसमें नो मेंस, कोई मेंस एग्जाम नहीं है, जो आपका 2018 का notification आया था उसके हिसाब से, ठीक है। तो अगर सेम टू सेम रहा है तो आपका एक ही एग्जाम रहेगा। क्लर्क में आपको बस यही एग्जाम क्लियर करना है, कुछ जीके वीके कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, सीधा ये एग्जाम क्लर्क क्लियर करो और आपको आराम से जॉब मिल जाएगी। अब बात करते हैं पीओ मेंस की। क्लर्क में तो मेंस है ही नहीं, तो ये भी अगेन मैं बता रहा हूँ 2018 के notification के अकॉर्डिंग है। तो इसके अंदर जनरल अवेयरनेस और फाइनेंस अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन थे, 50 मार्क्स के थे, 35 मिनट इंडिविजुअल मिलेंगे। जनरल इंग्लिश के वही 40 क्वेश्चन, 40 मार्क्स के 35 मिनट। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 50 क्वेश्चन, 50 मार्क्स के 45 minute. Reasoning ability and computer aptitude 50 question, 60 marks के 45 मिनट। ओवरऑल 2 घंटे 40 मिनट का टाइम, 200 क्वेश्चन, 200 मार्क्स, 190 क्वेश्चन। अब यहाँ पे देखो एक सेक्शन आ रहा है आप लोगों का कंप्यूटर एप्टीट्यूड। जनरली ये देखा गया है पिछले कई सालों में एग्जाम्स के अंदर कि कंप्यूटर में से कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, ठीक है। आपके इसमें इस सेक्शन में पूरा reasoning ही पूछा जा रहा है, तो कंप्यूटर बस ये ज़्यादा पढ़ने की आप लोगों को जरूरत नहीं है। अगर कुछ क्वेश्चन आएगा भी तो आपको बेसिक नॉलेज उतना अगर कंप्यूटर नॉर्मल भी चलाना आता है तो आप उसका जवाब दे पाएंगे। फिर भी अगर आपको पढ़ाना है तो मैं आपको सोर्स बता दूंगा कहाँ से पढ़ना है। अब देखो ये तो नॉर्मल सी बातें होगी। अब हम लोग आ जाते हैं हमारे एग्जाम syllabus पे, और साथ ही साथ में मैं आपको बताता चलूँगा किस तरीके से आपको तैयारी करनी है। तो सबसे पहले चाहे मेंस एग्जाम हो चाहे प्री एग्जाम हो, सारा syllabus यही रहने वाला है आप लोगों का। maths के अंदर ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं होने वाला है, थोड़ा सा क्वेश्चंस में किस टाइप का चेंज होगा उसके बारे में बता दूंगा आप लोगों को। लेकिन सबसे पहले हम लोग प्री के हिसाब से बात करते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में। देखो प्री में आप लोगों का Number Series 5 मार्क्स का आ सकता है, ठीक है। फिर बात करते हैं Quadratic Equation आपका 5 मार्क्स का आ सकता है, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन आपका 5 से 10 मार्क्स आ सकता है, ठीक है, डिपेंड करता है वो चीज़ों के ऊपर। ये सबसे आसान टॉपिक है जो तीनों में स्कोरिंग टॉपिक्स हैं, ये सबसे स्कोरिंग टॉपिक है आप लोगों के, ठीक है। अब आप लोगों को अगर नहीं आता है, आपको पता है कि लिमिटेड टाइम बहुत कम है हमारे पास में और उसमें ज़्यादा स्कोर कैसे करना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है। उसके लिए आपको सही तरीका पता होना चाहिए किसी भी चीज़ को सोल्व करने का। जैसे आप Quadratic Equation सोल्व कर रहे हैं तो आपको सही ट्रिक पता होनी चाहिए, शॉर्ट ट्रिक पता होनी चाहिए कि जल्दी से आंसर निकालने की। हम अगर वो एट्थ नाइन्थ टेंथ वाले बेसिक से करने बैठ जाएंगे तो नहीं होगा क्वेश्चन। तो आपको एग्जैक्टली सही चीज़ों का पता होना चाहिए। ऐसे ही आप लोग सिंप्लीफिकेशन में Number Series के अंदर, Number Series में एक प्रॉब्लम ये है कि हमें पैटर्न जो होता है Number Series का, जो लॉजिक उसमें लग रहा होता है वो पता नहीं चलता, और हम लोग क्या करते हैं टाइप 1 टाइप 2 टाइप 3 ऐसे करके लॉजिक्स याद करने में लग जाते हैं, और वो लॉजिक एग्जाम में जाके फिर समझ में नहीं आते, क्योंकि कितना याद करोगे, कितने भी लॉजिक बन सकते हैं मैथमेटिक्स के अंदर। तो, तो आप लोग अगर उसके हिसाब से जा रहे हैं, लॉजिक रट के जा रहे हैं, और आपको पता, आप ये एज्यूम करके जाने कि आपको एग्जाम में जाके पता लग जाएगा Number Series में कौन सा लॉजिक लगने वाला है, तो आप बिल्कुल गलत पैटर्न के ऊपर जा रहे हैं। इस तरीके से बिल्कुल भी नहीं होगा।
आप लोगों को Number Series का एक ऐसी अप्रोच तैयार करनी पड़ेगी जिस अप्रोच से आप लोग एग्जाम में जो क्वेश्चन आ रहा हो उसमें क्या लॉजिक लग रहा है उस क्वेश्चन से निकाल पाओ, क्वेश्चन से आप ये निकाल पाओ कि लॉजिक क्या लग रहा है, तब जाके आपको पता चलेगा। नहीं तो अगर आप वो देख के अगर आप लोग पैटर्न पैटर्न पे चलोगे तो नहीं पता लग पाते हैं चीज़ों को। तो आपके पास एक यूनिक अप्रोच होनी चाहिए जिससे आप लोग क्वेश्चन को देख के पता लगा पाओ, क्वेश्चन को देख के ये बता दो कि भाई इसमें ये लॉजिक लग रहा है, खुद निकाल लो लॉजिक, ठीक है। तो वो अप्रोच मैंने आप लोगों को सीखनी है। अब वो कैसे सीखोगे, देखो कोई भी कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है, सिंपल Youtube पे जाओ, मेरा Number Series के वीडियोस पड़े हुए हैं, मैंने आपको बताई हुई है अप्रोच। एक डिफरेंस की सीरीज होती है, एक मल्टीप्लाई की सीरीज होती है, लास्ट के दो नंबर पकड़ लो, डिफरेंस का डिफरेंस निकालते चले जाओ, दो तीन बातें बताई हैं, उसी में पूरा का पूरा क्वेश्चन पूरा पूरा समझ में आ जाएगा। कहीं भी इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है और उटपटांग Number Series करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जो एग्जाम में आएगी उसके अंदर सारी मेरी ट्रिक्स काम करेंगी और आपकी पांचों की पांचों Number Series within within two minutes हो जाएंगी। पर उसके लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, आपको मेरे लेक्चर्स देखने पड़ेंगे। Youtube पे जाके Number Series Bankers Point लिख दीजिएगा या फिर मेरा नाम anshul saini लिख देना तो आ जाएगा। इसके अलावा Quadratic Equation की one of the best trick मैंने आप लोगों को दी हुई है, जिसमें आपको साइन का बेईमान ईमानदार मैंने कॉन्सेप्ट दिया था, उसको भी अगर आप लोग अच्छे से समझ लेते हो तो आपके पांच मार्क्स ये भी दो मिनट में आ जाएंगे। दो मिनट में पांच मार्क्स, यानी कि दो मिनट में, इसको ढाई मिनट में मान लो बस, ठीक है, टू पॉइंट फाइव मिनट, इतने के अंदर आप लोग ये दस क्वेश्चन आराम से सोल्व कर सकते हो अगर आपको सही अप्रोच पता हो तो। लेकिन पढ़ना कहाँ से मैंने बता दिया, पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ डिस्कस नहीं कर सकते, लेकिन कैसे पढ़ना है वो मैं बता चुका हूँ। सिंप्लीफिकेशन अप्रोक्सीमेशन की मैंने काफ़ी सारी पेपर में आए हुए क्वेश्चन दिए हुए हैं। उटपटांग क्वेश्चन करने से कोई मतलब नहीं है। ऐसे नहीं होगा कि पाँच करोड़ तीन लाख तीन सौ बीस को आप लोगों को दस करोड़ तीन लाख तीन सौ बीस से मल्टीप्लाई करवा ले, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। सिंपल सिंपल से कैलकुलेशन आती है। एग्जाम के क्वेश्चन करो दो हज़ार सोलह से लेके दो हज़ार बीस तक के जितने भी एग्जाम्स में क्वेश्चन आए हुए हैं ना, वो सारे क्वेश्चन सोल्व कर लो, वैसे ही सिंप्लीफिकेशन आप लोगों के एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो ये क्वेश्चन भी बहुत ही सिंपल आते हैं, तो ये आप लोग आराम से कर सकते हैं। इसके भी मेरे वीडियोस पड़े हुए हैं। तो Number Series, Quadratic Equation एकदम फ्रीली अवेलेबल वीडियोज हैं, अगर आप देख लोगे तो आपका क्लियर हो जाएगा कॉन्सेप्ट। उसके बाद में बात करते हैं डा-, डाटा इंटरप्रिटेशन के ऊपर। देखो डीआई जो प्री में आएगा, बेसिक सा डीआई आएगा, चार डीआई आ सकते हैं आप लोगों के लिए, line graph, table DI, pie chart और बार ग्राफ। ये चार आप लोगों के ग्राफ आ सकते हैं, या फिर इनका मिक्स करके कोई दे सकता है, और ज़्यादा हुआ तो ज़्यादा से ज़्यादा एक कैसेलेट और पूछ लेगा आप लोगों से, ठीक है। तो मैंने अभी तक कैसेलेट आप लोगों को Youtube पे नहीं पढ़ाया, लेकिन आने वाले दिनों में मैं पढ़ा दूंगा इसको, ठीक है। ले-, और बाकी सारे क्वेश्चंस आप लोगों को मेरे Youtube चैनल के ऊपर मिल जाएंगे, मिक्स डीआई के भी मिल जाएंगे। प्रीवियस ईयर के किसी बैंक के पेपर अगर मैंने करवाया होगा तो उसमें ये टाइप की डीआई जरूर करवाई होगी। सिंपल सिंपल डीआई करनी है आप लोगों को, टॉपिक बेस्ड डीआई आपको नहीं करनी है प्री के लिए, ठीक है, वो बाद में कर लीजिएगा। जैसे टाइम एंड वर्क के ऊपर प्रॉफिट लॉस पे डीआई, ये भी डीआई बनती है, लेकिन वो प्री के अंदर नहीं आएगा। प्री में बस इतना ही बेसिक सा एक क्वेश्चन आएगा। उसके बाद में बात करते हैं आप लोग, उम, बेसिक अर्थमेटिक्स की, average, profit loss ratio, proportion, work and time, इनसे क्वेश्चन आएंगे, एक एक दो दो question. Time and distance, probability, relations, ये पता नहीं क्या है, छोड़ो इसको। सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट, ये ऐसे ही लिखा गया होगा यहाँ पे।
And permutation and combination. अब परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन को भी एक बार छोड़ दीजिएगा, क्योंकि इसमें से भी इतना डिटेल्ड क्वेश्चन नहीं आता, जो थोड़ा बहुत काम में आता है वो प्रोबेबिलिटी के अंदर ही हम लोग सीख सकते हैं। तो आप लोग ये सारे टॉपिक्स यहाँ से आप लोगों को क्लियर करने हैं। अब मैं बताता हूँ कौन कौन से वीडियोज़ अवेलेबल है। मैंने एवरेज आप लोगों को सिखाया हुआ है अपने यूट्यूब चैनल पे, प्रॉफिट लॉस का भी वीडियो पड़ा हुआ है, टाइम एंड वर्क का ही पड़ा हुआ है, टाइम एंड डिस्टेंस और प्रोबेबिलिटी और मेंसुरेशन का भी वीडियोस अवेलेबल हैं। तो आपको यूट्यूब चैनल पे ही काफ़ी सारे वीडियोस अवेलेबल हैं। बस यूट्यूब चैनल पे इतना सा हो सकता है कि मैंने आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन नहीं दिया, नंबर ऑफ क्वेश्चन थोड़ा सा कम हो सकते हैं वीडियोस में, लेकिन कॉन्सेप्ट पूरा सिखाया हुआ है। अगर आप अच्छे से सीखेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट वहाँ से सीखना है, फिर प्रैक्टिस अपने खुद से करनी है। उसके बाद में जो डाटा सफिशिएंसी का जो टॉपिक है ना, या फिर इसको डाटा सफिशिएंसी की जगह आजकल क्यू वन क्यू टू और आ रहा है। क्यू वन क्यू टू मतलब क्वांटिटी वन क्वांटिटी सेकंड, उसके बाद में आपको बोलेगा quantity one is greater than quantity two, इस तरीके से जैसे Quadratic Equation पूछता है उस तरीके से। ये दोनों टॉपिक अगर आपको ये नीचे वाले सारे टॉपिक आते हैं ना, अगर आपको ये नीचे वाले सारे टॉपिक आते हैं तो डाटा सफिशिएंसी और क्यू वन क्यू टू करना कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि ये सारी चीज़ें उसी के ऊपर बेस्ड हैं। और इसका एग्जाम्पल देखना है आपको तो डाटा सफिशिएंसी Bankers Point लिखना, आपको वीडियोज मिल जाएंगे। तो सारी चीज़ें आपको यूट्यूब पर भी अवेलेबल हैं, मेरे ही चैनल पर अवेलेबल है, सही तरीके से मैंने पढ़ाया हुआ है। अगर आप लोग अच्छे सही अप्रोच पर जाएंगे तो आराम से syllabus भी कंप्लीट हो जाएगा, अच्छे तैयारी हो जाएगी। तो मैंने एक एक टॉपिक वाइज आपको बता दी क्या Strategy होनी चाहिए। अब मैंने जो स्कोरिंग टॉपिक है ना, ये ऊपर वाले चार टॉपिक, इसकी मैंने बेहतरीन ट्रिक्स आप लोगों को बता रखी है, बेहतरीन तरीके से इसको पढ़ा रखा है, तो वो एक बार आप लोग जरूर से जाके देखिएगा, ठीक है। अब आ जाइएगा, देखो Quadratic Equation की जो टेक्निक मैंने बताई उसको कम से कम भी पूरे ओवरऑल इंटरनेट पे अगर जाके सारी वीडियोस मिला के देखो तो 30 लाख व्यू होंगे सारी वीडियोस के, अगर मैं मिला दूँ, 4-5 वीडियो डाली हुई हैं सबके मिला के, तो इतने ज़्यादा लोगों ने देखा है। तो आप लोग भी उसी टेक्निक का इस्तेमाल करेंगे तभी कम समय में क्वेश्चन हो पाएगा अच्छे से। और बाकी भी अगर आप उससे कुछ अलग हटके अगर आपको याद की हुई ये चीज़ें तो वो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अप्रोच वही होनी चाहिए जिससे कम समय के अंदर आप क्वेश्चन निकाल पाएँ। तो ये पूरा पूरा मैंने मैथमेटिक्स का आप लोगों को यहाँ पे एक ओवरऑल एक आइडिया दे दिया कि किस तरीके से तैयारी करनी है। अब मैं आपको समय बताता हूँ कि सर 20 मिनट में क्वेश्चन नहीं होते हमें। मुझे बताओ, अगर सही टेक्निक से जाओगे तो Number Series 2.5 मिनट में हो जाएगा, सही टेक्निक से जाओगे तो Quadratic Equation 2 मिनट में हो जाएगा, सही टेक्निक से जाओगे तो सिंप्लीफिकेशन है वो 2.5 मिनट के अंदर 5 क्वेश्चन हो जाएंगे। तो मुझे बताओ 7 मिनट में कितने क्वेश्चन कर दिए? 7 मिनट में आप 15 क्वेश्चन सोल्व कर चुके हो। बच गए कितने मिनट? 13 मिनट बच गए। 1 मिनट में बाकी बचे हुए क्वेश्चंस में एक क्वेश्चन भी 1 मिनट का लगाओगे ना तो 15 और 13 28 क्वेश्चन हो जाएंगे। और जबकि इससे ज़्यादा ही कर लोगे आप, 13 मिनट के अंदर 15-16 क्वेश्चन तो कर ही लोगे, ठीक है। लेकिन 2-3 ये जो टॉपिक्स है ना, इनको थोड़ा फास्ट रखना है, इनको फास्ट रखोगे तो बाकी चैप्टर को, बाकी जो क्वेश्चंस होंगे पेपर में उसको सोल्व करने में थोड़ा सा समय अधिक मिल जाएगा। तो 40 अर्थमेटिक के क्वेश्चन, किस क्वेश्चन में आप 40-50 सेकंड भी दे सकते हो, किसी क्वेश्चन में 1 मिनट 20 सेकंड में भी, मतलब 1 मिनट से कुछ सेकंड ज़्यादा भी दे सकते हो आप लोग। तो आप लोग बाकी क्वेश्चंस में ज़्यादा समय दे सकते हो अगर आप लोग ये 2-3 जो स्कोरिंग टॉपिक है इनको थोड़ा सा फास्ट सोल्व करना सीख लो और सीख सकते हैं आराम से, पॉसिबल है वो चीज़, इसलिए मैंने यहाँ पे बताइए। तो ये आपका पूरा syllabus है। अब मैं बात करता हूँ, ये तो मेरे प्री के हिसाब से बता दिया, मेंस में आपका पूरा syllabus यही है। मेंस में बस थोड़ी सी ये होगी कि डीआई का जो लेवल होगा ना, लेवल ऑफ डीआई और डीएस, कहाँ गया डाटा सफिशिएंसी, इसके क्वेश्चंस आप लोगों से ज़्यादा पूछे जाएंगे। और डीआई के अंदर आप लोगों को अर्थमेटिक बेस्ड, इन टॉपिक के ऊपर बेस्ड डीआई आप लोगों से एक आधी पूछी जा सकती है मेंस के अंदर, जो पीओ मेंस है, बाकी क्लर्क में तो मेंस है ही नहीं। तो मेंस में और प्री में बस इतना सा फर्क है। और अर्थमेटिक में कोई क्वेश्चन आएगा उसका थोड़ा सा लेवल इंक्रीज कर देगा वो, वहाँ पे समय ज़्यादा इसलिए लेवल को थोड़ा इंक्रीज कर देगा। बाकी आपको ध्यान रखना है वहाँ पे डीआई और डाटा सफिशिएंसी ज़्यादा पूछा जाएगा नॉर्मली से, और डीआई आपको अर्थमेटिक बेस्ड डीआई भी आप लोगों से पूछ सकता है। अब आ जाओ, अच्छा ये पूरा मैंने ऑलरेडी बता दिया, जो जिसको फ्री में पढ़ना है स्टूडेंट को उसके लिए Youtube पे अवेलेबल है। इसके अलावा अनअकैडमी के ऊपर मैंने स्पेशल क्लासेज ली हुई हैं बहुत सारी, मतलब वो फ्री क्लासेज है, उसका कुछ पेड वेड नहीं करना है। अनअकैडमी के मेरे प्रोफाइल में जाके वहाँ पे मेरी स्पेशल फ्री क्लासेस देखना, वहाँ पे मैंने बहुत सारे टॉपिक पढ़ाए हुए हैं, तो उनका लाइव पढ़ाता हूँ वो, लेकिन उसके रिकॉर्डेड वर्जन अवेलेबल हैं। तो कुछ यहाँ पे अगर रह जाए, आपको नहीं मिले Youtube पे, तो वहाँ से उस चीज़ को क्लियर कर सकते हो, ठीक है। और आने वाले समय में आपको ध्यान में रखना है, मैं अनअकैडमी पे आपके एग्जाम से पहले बीस पच्चीस और स्पेशल क्लासेज लगाने वाला हूँ, तो उसको आप जरूर से ज्वाइन कर ले, तो उसी में आपका लगभग लगभग syllabus कवर हो जाएगा और Youtube वीडियोज़ भी कंटिन्यूसली हम लोग डालने का प्रयास करेंगे। इसके अलावा भी अगर आपको कंफर्म पूरा syllabus मैथमेटिक्स का पढ़ना है मेरे से, तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उसमें हमारी Bankers Point की एक मोबाइल एप्लीकेशन है, उसमें बहुत ही एक अफोर्डेबल प्राइस के अंदर मैंने कोर्स बनाया हुआ है, मैथमेटिक्स reasoning का पूरा कंप्लीट कोर्स है, उसके अंदर पीडीएफ वगैरह भी उसमें आपको मिल जाएंगी, तो वो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन वो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। अगर आपको उसमें कोई दिक्कत आती है तो आप इस नंबर पर कॉल कर, मतलब वो व्हाट्सएप डाल देना, कॉल मत करना, nine seven four seven three nine, इस नंबर पर व्हाट्सएप डाल देना उसको ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। अभी फीस बहुत ही नॉमिनल है, बारह महीने तक आपको कोर्स मिल जाएगा वो, ठीक है। तो ये आप लोगों को ये नंबर मैंने एक दे दिया, इसके ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इसके अलावा अगर मान लो maths reasoning में ही मैं पढ़ा पाऊंगा ऐप के ऊपर तो, लेकिन किसी स्टूडेंट को सारे सब्जेक्ट ही पढ़ने हैं तो वो Unacademy Plus पे जा सकते हैं, वहाँ पे बाकी बहुत सारे टीचर्स और हैं जो आप लोगों को पढ़ाएंगे। तो जब आप Unacademy Plus ज्वाइन करते हैं, का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, तो आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि ये कोड आप लोग लगा दीजिएगा, Bankers Point, अपना ये कोड है। इस कोड से आपको क्या होगा, जो भी Unacademy Plus, Unacademy Plus की जो फीस है ना, अनअकैडमी ऐप है उसकी प्लस की जो फीस है उसमें आपके टेन परसेंट कम हो जाएगा, ठीक है। इसमें भी कोई दिक्कत आ रही हो तो सेम वही नंबर मैं दे रहा हूँ, eight nine double five nine seven four seven three nine, इस पर व्हाट्सएप डाल दीजिएगा, ठीक है। और ज़्यादा ही कोई दिक्कत आ जाए तो ही कॉल करिएगा, क्योंकि कॉल से ज़्यादा फास्ट व्हाट्सएप का आपको रिप्लाई मिलेगा। तो ये अगर आपको और भी अच्छे से पढ़ना है, चीज़ों को मैनेज्ड वे में पढ़ना है, तो इन दो सोर्सेज का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात आती है reasoning की। बाकी अगर किस किसी को कोर्स नहीं ज्वाइन करना है, फीस वगैरह देने में दिक्कत है, तो मैं बता रहा हूँ अगर आप कोशिश करेंगे तो सारा मैटर ऐसे भी अवेलेबल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस आपकी वो होनी चाहिए, मतलब पढ़ने की वो लगन होनी चाहिए। यहाँ पे थोड़ा मैटर ज़्यादा क्वेश्चन मिल जाएंगे, मैंने वहाँ Youtube पे पंद्रह क्वेश्चन कराए तो यहाँ पे पैंतीस क्वेश्चन चालीस क्वेश्चन करवा दिए होंगे, लेकिन कॉन्सेप्ट तो वही है ना, कॉन्सेप्ट तो मैं बता रहा हूँ आपको, बस आपको खुद से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है जो फ्री में पढ़ना चाहते हैं उनके लिए, ठीक है। और बाकी जिनको जो ज्वाइन कर सकते हैं, अफोर्ड कर सकते हैं, उनको दो सोर्स मैंने बता दिए, दोनों सोर्स से कहीं से भी ज्वाइन करके पूरा syllabus पढ़ सकते हैं।
अब आ जाते हैं reasoning के ऊपर। देखो सबसे इंपॉर्टेंट reasoning में सबसे जल्दी टॉपिक होने वाला कौन सा है, इनइक्वलिटीज। पाँच मार्क्स का टॉपिक है। अगर आप मेरे मेथड से करते हो, जो method open gate close gate का मैंने सबसे पहले इंटरनेट पे इंट्रोड्यूस किया था, आप बाकी वीडियोस की बहुत सारे लोग पढ़ा रहे हैं उस तरीके से, लेकिन आप जहाँ पे जाके देखना इंटरनेट पे जो मेरा सबसे पुराना वीडियो है इनइक्वलिटीज का, उसकी डेट देखना, बाकी की देखना। मेरे से पुराने वाले किसी वीडियो में आपको इसको ओपन गेट और इसको क्लोज गेट किसी ने नहीं बोला होगा। तो ये एक छोटी सी ट्रिक है, जो नए स्टूडेंट हैं जिनको नहीं पता है वो देख लीजिएगा इस ट्रिक को। इससे आपको कुछ नहीं करना है, पेन भी नहीं चलाना है, सीधा आपको पांच क्वेश्चन के दस दस सेकंड में आंसर कर सकते हो आप लोग। विद इन वन मिनट में आप लोग इस क्वेश्चन को कर सकते हो। बिल्कुल प्रैक्टिकल बात है, लोग कर रहे हैं, जिन्होंने किया है वो कमेंट करके जरूर बताइएगा बाकी दूसरे स्टूडेंट्स को, ठीक है। तो एक मिनट के अंदर आप लोग इसको पूरा का पूरा सोल्व कर सकते हैं। पांच marks without any error hundred and one percent आप लोगों की एक्यूरेसी के साथ कर सकते हैं। दूसरा सबसे ज़्यादा जो सिंपल टॉपिक है वो है सिलोलिज्म। पांच मार्क्स का आता है। अगर आप मेरी टेक्नो टेक्निक्स के ऊपर चलते हो तो आपके ये दो मिनट में पक्के पांच मार्क्स, दो मिनट इसमें इसलिए लिए क्योंकि एक मिनट आपको वेन डायग्राम बनाने में भी लग जाएगा बाकी चीज़ों के, ठीक है। तो सिलोलिज्म के दो मिनट में या ढाई मिनट मानो, ज़्यादा ज़्यादा तीस सेकंड और ज़्यादा ले लेना, इसमें हो सकता है। इसमें जो ओनली और फ्यू वाला मामला है उसके लिए भी मैंने स्पेशल वीडियोस डाली हुई है। ओनली फ्यू का एक केस आता है, जिन नए स्टूडेंट जिनको बहुत टाइम हो गया पढ़े हुए वो देख लेना कि ये वाला एक केस आता है। आपने बहुत टाइम से अगर मान लो एग्जाम नहीं दी हो तो आपको पता नहीं हो, तो ओनली फ्यू का एक नए टाइप का कुछ क्वेश्चंस आने लग रहे हैं, उसकी मैंने एकदम बेहतरीन ट्रिक आपको बता दी है, वो भी आप लोग सोल्व कर लीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा आजकल यही पूछा जा रहा है कि तो ये आना बड़ा जरूरी है, ठीक है। तो इसकी टेक्निक्स ये आप दो मिनट में कर सकते हो, प्रैक्टिकल चीज़ है ये बिल्कुल समझने के लिए। सिलोलिज्म मतलब सोचने का तरीका, वो मैंने आपको बताया हुआ है किस तरीके से आप अच्छे से सोच सकते हो, तो वो आप लोगों को बिल्कुल मिस नहीं करना है, आप लोग ये सारा का सारा पढ़ के जाइएगा। इसके बाद में इनपुट आउटपुट है, अभी तक नहीं पढ़ाया है शायद Youtube पे, तो पढ़ा देंगे आने वाले समय में, लेकिन स्पेशल क्लास में कहीं पढ़ाया होगा तो आप वहाँ पे ढूंढ सकते हैं इसको, ठीक है। ये प्री में नहीं आएगा आप लोगों का, ऑल जहाँ नाइन्टी परसेंट ये प्री में नहीं आएगा, प्री में ये नाइन्टी परसेंट टॉपिक प्री में नहीं आएगा, मेंस का टॉपिक तो एक बार इसको हटा देते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं सिटिंग अरेंजमेंट और पजल की। ए, नहीं नहीं इससे पहले हाँ हो गया सिटिंग अरेंजमेंट पजल की। ये दो टॉपिक सबसे फास्ट कर सकते हो आप लोग। एक टॉपिक इसके अंदर नहीं दिया गया है शायद, इस इनपुट आउटपुट या गलती से लिखा गया प्री के अंदर। कोडिंग डिकोडिंग, कोडिंग डिकोडिंग आपका पांच मार्क्स का टॉपिक है, ठीक है। ये भी आप लोग दो मिनट के अंदर पांचों मार्क्स ला सकते हो। अब मेरे जो भी वीडियोज है उसको देख के आप लोग अच्छी टेक्निक सीखने ला, जो भी ट्रिक वगैरह है उसकी वो देख सकते हैं। तो कोडिंग डिकोडिंग, इनइक्वलिटी और सिलोलिज्म, ये जो दो और एक तीन और दो पाँच, पाँच मिनट के अंदर अगर ये तीनों टॉपिक आप लोगों के आते हैं तो पाँच मिनट में आप पंद्रह मार्क्स स्कोर कर पाएंगे।
पंद्रह मार्क्स इजीली स्कोर कर पाएंगे आप लोग विद इन फाइव मिनट्स में। अब आप सोचो सबसे पहले अगर आप यही क्वेश्चन कर रहे हो और पाँच मिनट में पंद्रह मार्क्स स्कोर कर पा रहे हो तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल ही अलग होगा, आगे का पेपर अटेम्प्ट करने में भी आसानी आप लोगों को रहेगी। इसके अलावा देखो blood relation, order and ranking और डिस्टेंस एंड डायरेक्शन, इन तीनों टॉपिक में मिला के आप लोगों के पांच क्वेश्चन और आ जाते हैं लगभग लगभग। और अल्फा न्यूमेरिक जो सीरीज है ना, ये सिर्फ क्लर्क लेवल के ऊपर आ सकता है, पीओ लेवल के ऊपर ये नहीं आएगा। इसके मैंने क्वेश्चन करवाए हुए हैं आप लोगों को। अब ये तो नीचे वाले नॉर्मल टॉपिक हो गई, ये आप लोग देख सकते हैं। अब बात इनपुट आउटपुट आपका मेंस का टॉपिक है तो मेंस में आ सकता है, तो इसको एक बार के लिए भूल जाते हैं, मेंस के टाइम पे देखेंगे। डाटा सफिशिएंसी जो टॉपिक है ना, वो उसके जो क्वेश्चन आएंगे वो आपको blood relation, order ranking, alpha distance and direction और पजल और सिटिंग अरेंजमेंट के ऊपर बेस्ड आएंगे। ज़्यादातर क्वेश्चन ब्लड ऑर्डर रैंकिंग और आप लोगों के डिस्टेंस और डायरेक्शन या फिर कोडिंग डिकोडिंग के ऊपर बेस्ड भी ये क्वेश्चन बनते हैं। इन्हीं के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आप लोगों को डाटा सफिशिएंसी मिलेंगे। तो जिसको ये टॉपिक आते हैं वो डाटा सफिशिएंसी भी आराम से कर सकता है। इसके क्वेश्चन भी मैंने कराए हुए हैं, आप नेट पे सर्च करके देखिएगा, Youtube पे आगे bankers point लिख दिया करो, टॉपिक का नाम लिख के आराम से आ जाएगा, सारी वीडियोस आ जाएंगे। अब इसके बाद में मेन जो टॉपिक है हमारा उसके बारे में बात करते हैं। देखो आपका सिटिंग अरेंजमेंट पजल में कुछ लोगों को बड़ी दिक्कत आती है, तो मैंने इसके बहुत सारे वीडियोस डाले हुए हैं, लेकिन फिर दिक्कत आई कि सर हमें मिल नहीं रहे, हमें देखने पर। तो इसका मैंने लगभग लगभग तीन घंटे का, तीन घंटे के आसपास का एक, तीन चार घंटे के आसपास का एक वीडियो मैंने सारे वीडियोस को मर्ज करके बनाया हुआ है। आप स्क्रॉल करके नीचे जाना चैनल के अंदर, उसमें मैंने बेसिक कंसेप्ट से लेकर सारी चीज़ें सिटिंग अरेंजमेंट की तो एटलीस्ट सिखा दी हैं, और पजल्स का मैं आप लोगों को कंबाइंड करके दे दूंगा, पजल का भी वीडियो दे दूंगा। तो ये दोनों चीज़ों की अप्रोच उसके अंदर क्लियर हो जाएगी। वो तीन चार घंटे का एक वीडियो देख लो आप लोग, क्लर्क प्री लेवल तो खत्म उसी वीडियो में, और पीओ का भी प्री लेवल खत्म आप लोगों का, ठीक है। मेंस के लिए आने वाले दिनों में और क्वेश्चंस आप लोगों को करवा देंगे, या फिर जो आप कोर्स वगैरह है उसके अंदर ज्वाइन करके वहाँ पे सीख सकते हैं, फिर Unacademy Plus पे भी सीख सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे भी करा दिया जाएंगे या फिर स्पेशल क्लास में भी उसको कवर करा दिया जाएगा। तो ये सिटिंग अरेंजमेंट और पजल वाला टॉपिक वहाँ से देख लेना, मुश्किल नहीं है, सही अप्रोच पता होनी चाहिए। अप्रोच का मतलब हम लोग क्या करते हैं, सिटिंग अरेंजमेंट का हर बार नया क्वेश्चन आता है, तो एक बार इसको यहाँ रख दिया, इसको यहाँ रख दिया, किसी को भी कैसे भी रेंडमली हम लोग क्वेश्चन करते हैं, बुक में सॉल्यूशन देख के या कहीं और सॉल्यूशन देख के। अब मुझे ऐसे नहीं करना चाहिए, मुझे ऐसे सोचना चाहिए कि मैं किस तरीके से मेरे दिमाग में सोचूं कि मुझे सही सही स्टेप्स पता चलते चले जाए और मेरा क्वेश्चन उलझे नहीं, ठीक है। तो एक परफेक्ट अप्रोच होती है जिसके अंदर हम लोग इन्फॉर्मेशन को एनालाइज करते हैं कि कौन सी फिक्स्ड इन्फॉर्मेशन है, कौन सी इन्फॉर्मेशन से ज़्यादा केसेस बन रहे हैं, कौन सी इन्फॉर्मेशन से कम केस बनेंगे, कैसे केसेस कैंसिल आउट होते हैं, आप लोग कम से कम केस में कैसे क्वेश्चन कर सकते हैं, उन सारी चीज़ों की एक अप्रोच, एक माइंड सेटअप आप क्या बना सकते हैं अपना, वो सारा मैंने सिखाया हुआ है उस वीडियो में, तो वो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ के लिए वो वीडियो आप लोग जरूर से देख लीजिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं मेन्स की। तो मेन्स में देखो भाई, एक तो इनपुट आउटपुट टॉपिक ऐड कर लो, ठीक है।
मेंस के अंदर। प्री में भी आ सकता है ये टॉपिक, तो प्री से पहले भी पढ़ लीजिएगा एक बार, लेकिन 90% नहीं आता है, जनरली नहीं आता है ये टॉपिक, मेंस के अंदर आएगा। इसके अलावा जो वर्बल reasoning होती है ना, एक तरीके से वर्बल reasoning, या फिर आप लोग जिसको डिसीजन मेकिंग टाइप reasoning बोल देते हो, डिसीजन मेकिंग, ठीक है, जैसे कोज एंड इफेक्ट, ठीक है, है ना, इस टाइप के क्वेश्चंस कुछ आ जाते हैं। और जैसे कुछ डिसीजन मेकिंग टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं कि अगर आप वहाँ होते तो आप क्या करते, ठीक है, कौन सा कथन इसको स्ट्रॉन्ग बना रहा है, कौन सा कथन इसको कमज़ोर बना रहा है, इस टाइप के कुछ वर्बल reasoning के क्वेश्चन होंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, कोई भी पीओ के मेंस का पेपर आप लोगों को डाउनलोड करना है, चाहे आईबीपीएस पीओ कर लो, चाहे एसबीआई पीओ कर लो, चाहे R I B P S R R B PO कर लो, वहाँ पे इस टाइप के आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, तो वो क्वेश्चंस की आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है। तो एक बस ये दो चीज़ें एडिशन हो जाएंगी आप लोगों के मेंस के पेपर में। इसके अलावा जो आप लोगों की लेवल ऑफ, जो क्वेश्चंस का लेवल है वो थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा, बाकी टॉपिक्स यही हैं आप लोगों के। तो सेम reasoning का कोर्स भी अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो ऐप पे भी अवेलेबल है अपने, Unacademy Plus पे भी अपना अवेलेबल है। बाकी मैंने आप लोगों को Youtube पे और फ्री सोर्सेज भी बता दिए जहाँ पे मैंने पढ़ाया हुआ है, बस आपको सर्च करने की जरूरत है। इंग्लिश का देखो मैं पढ़ाता नहीं हूँ, लेकिन फिर भी एक आइडिया आप लोगों को दे देता हूँ कि क्या क्या आ सकता है। आजकल पेपर में ये सारे टॉपिक्स आ रहे हैं, आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो इसके अंदर कुछ नहीं है, आपको एक बात बताता हूँ मैं, cloze test, reading comprehension, sentence improvement, sentence correction, parajumble, fill in the blank, para और सेंटेंस कंप्लीशन। स्पॉटिंग एरर को छोड़ दो, एक स्पॉटिंग एरर भी उससे हो जाएगा। बाकी सारे टॉपिक दो ही चीज़ों के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं। एक तो रीडिंग स्किल पे कि आपकी रीडिंग स्किल कैसी है, रीडिंग की स्पीड क्या है, स्किल और स्किल और स्पीड, ठीक है। दूसरा वोकेब पे, वोकेब पता होगी तो आपको मतलब पता होगा चीज़ों का। क्लोज टेस्ट करोगे तो आपको वर्ड्स रखने होते हैं बीच में। अगर आपको रीडिंग स्किल्स अच्छी होंगी तो आपको सेंटेंस मतलब समझ में आ जाएगा, अगर आपकी रीडिंग की हैबिट अच्छी है तो। वोकेब अगर आपको मतलब पता है वर्ड्स का तो आप ये देख पाएंगे कौन सा वर्ड कहाँ पे फिट होगा। सेम चीज़ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में अगर आपकी रीडिंग स्किल अच्छी होगी तो आप जल्दी जल्दी उसको पढ़ के क्वेश्चन का आंसर पकड़ पाएंगे। सेंटेंस इंप्रूवमेंट में वही चीज़ होगी, किसी सेंटेंस में अगर कुछ गलत होगा तो आप पढ़ेंगे तो आपको पता लग जाएगा। अगर मान लो ग्रामेटिक गलत है तो इसको हटा दो, चलो ठीक है। सेंटेंस करेक्शन को भी, टॉपिक को भी हटा दो कि भाई मान लेते हैं इसमें ग्रामर यूज आता है, ठीक है। फिर भी देखो parajumble, fill in the blanks, para और सेंटेंस कंप्लीशन, ये तीनों टॉपिक भी आपके इन्हीं दो स्किल्स के ऊपर डिपेंड करते हैं। यहाँ पे थोड़ी सी ग्रामर आ जाती है, लेकिन एक बात और बता देता हूँ मैं, यहाँ पर भी ये स्किल काम में आ सकती है आप लोगों की। क्यों? आप मुझे एक बात बताना, अगर आपको किसको ये और जैसे जे एंड के से तो आपको उर्दू लैंग्वेज आती होगी अच्छे से, या फिर और किसी कहीं से तो लद्दाख से हो तो आपको हिंदी आती होगी, या फिर दोनों जगह से हो, हिंदी और उर्दू में से एक लैंग्वेज सारे स्टूडेंट्स को अच्छे से पढ़नी और लिखनी आती होंगी। जिसको जो भी लैंग्वेज जिसने बचपन से पढ़ी है या बचपन से उसको सुनता आ रहा है, पढ़ता आ रहा है, बोलता आ रहा है, तो वो स्टूडेंट क्या करेंगे, वो स्टूडेंट जब उर्दू में अगर कुछ गलत लिखा होगा तो आपको ग्रामर नहीं पता हो चाहे एग्जैक्टली, हिंदी में अगर कुछ गलत लिखा हो तो आपको ग्रामर ना पता हो चाहे एग्जैक्टली, आपको पता लग जाता है यार यहाँ पे से गड़बड़ लग रही है थोड़ी, क्योंकि वो बोलने में ही सही ऐसे महसूस नहीं होता कि यार कुछ तो गड़बड़ है इस टेंशन में, तो वो पता लग जाता है वहाँ पे चीज़ों का। तो उससे भी आप रीडिंग अगर बहुत ज़्यादा आप इतना ज़्यादा पढ़ लोगे उसके अंदर, इंग्लिश के अंदर आप रीडिंग इतनी ज़्यादा कर लोगे तो अगर कहीं सेंटेंस गलत होगा, आप सही चीज़ें इतनी ज़्यादा पढ़ लोगे, अगर कहीं गड़बड़ होगी तो आपको अपने आप पता लग जाएगा, एक आइडिया हो जाएगा, तो आप वहाँ पे ट्राई मार सकते हो और वो ट्राई ज़्यादातर सही होती है। मैंने कभी ग्रामर नहीं पढ़ी, मैं इन्हीं चीज़ों के ऊपर बहुत बार मैंने स्पॉटिंग एरर के काफ़ी क्वेश्चन सही किए हैं, मुझे इतनी आती भी नहीं है, फिर भी रीडिंग स्किल्स और वोकेब के दम पे ऊपर आप लोग अच्छा स्कोर इसके अंदर कर सकते हो। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप सभी लोग रोज 2 से 3 पैराग्राफ किसी भी चीज़ के कहीं से भी उठा लो, पैराग्राफ चाहे आप पेपर में से उठा लो, चाहे ऑनलाइन किसी वेबसाइट पर पढ़ लो, कहीं पे पढ़ लो, 2-3 पैराग्राफ रोज पढ़ो और अपनी 20 से 30 या लगभग इससे ज़्यादा पढ़ना चाहो तो मैक्सिमम 50 वर्ड कम से कम पर डे के अंदर अपनी वोकेब में ऐड करते जाओ। इन दोनों चीज़ों से आपको पूरा पूरा फायदा मिल जाएगा, पूरा पेपर सोल्व हो जाएगा। आपको ग्रामर वामर में ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि ग्रामर पे बैंक ज़्यादा ध्यान नहीं देता है। तो इंग्लिश में आप इन दो चीज़ों से पूरा अच्छा स्कोर कर सकते हो। अब बात करते हैं मेंस के लिए, जो पीओ वाला जो लेवल है उसके अंदर क्लर्क वालों के लिए नहीं है, ये पीओ के लिए है, जनरल अवेयरनेस का जो सेक्शन है। अब जनरल अवेयरनेस क्या है ना, बहुत बड़ा सेक्शन होता है एक। जनरल अवेयरनेस में कुछ ही पूछ सकता है आप, आप लोगों से। तो आप बोलोगे सर क्या पढ़ूं, क्या छोड़ दूं, किस तरीके से क्या कैसे चीज़ों को मैनेज करूं मैं, ठीक है। तो अब पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा है जनरल अवेयरनेस में, कोई लिमिट नहीं है जनरल अवेयरनेस की। कौन स्टूडेंट आगे निकलेगा आप खुद सोचो। वो स्टूडेंट जो सेलेक्टेड और अच्छी चीज़ें जो एग्जाम ओरिएंटेड है और एग्जाम में ज़्यादा आएंगी, ठीक है, वो स्टूडेंट पढ़ेगा, वो सक्सेस होगा, उसके ज़्यादा मार्क्स आएंगे। क्योंकि इतना ज़्यादा अगर आप याद कर लोगे तो एग्जाम में तो याद रह ही नहीं पाएगा। लिमिटेड याद करो, अच्छे से याद करो और एग्जाम ओरिएंटेड याद करो। जैसे मान लो आपके पास में जीके का मान लो कोई 500 पेज का कोई कैप्सूल लेके आता है, या कहीं से भी कैप्सूल आया, या फिर कोई पीडीएफ आई या कुछ भी आया, आपको पता चला कि ये पीडीएफ अच्छी है 500 पेज की, इसमें इतना सारा कंटेंट है, आप पढ़ के चले गए। संभावना ये है कि आप बहुत सारी चीज़ें भूल जाओगे इस 500 पेज की पीडीएफ से, बहुत सारी चीज़ें होती है। एक मान लो इस 500 पेज की पीडीएफ में से 50 क्वेश्चन के 50 क्वेश्चन आ गए आप लोगों के, ठीक है। वैसे किसी पीडीएफ में से सारे क्वेश्चन नहीं आ सकते जीके के, फिर भी मान लेते हैं 50 क्वेश्चन आ गए, पूरे आ गए आप लोगों के जीके में जितने भी क्वेश्चन आने थे वो सारे के सारे आ गए। अब 50 में से आप ना, मैं गारंटी लेता हूँ आप लोग 35 क्वेश्चन, 30-35 क्वेश्चन ही आंसर कर पाओगे, उससे ज़्यादा नहीं कर पाओगे, क्योंकि कन्फ्यूजन हो जाएगा उसके अंदर। ये, ये था बड़ा कन्फ्यूजन होता है चीज़ों के अंदर, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो जाता है, रिलेटेड होती हैं चीज़ें। इसी की जगह अगर आप लोग कंप्रहेंसिव अपनी तरफ से अपना दिमाग लगा के एक अच्छे से वो याद करके जाते हो, चीज़ों को याद करके जाते हो, अगर आप 200 पेज भी पढ़ के जाते हो, वो अगर अच्छे से याद है तो उस 200 पेज में अगर आप टेक्निक से सही से बनाओगे तो उस 200 पेज को याद करके 30 से 35 मार्क्स अच्छे से अचीव करे जा सकते हैं। तो उतना ही पढ़ो, बाकी टाइम reasoning, maths, इंग्लिश बहुत सारी चीज़ें हैं उसको दो, ठीक है। और इसको ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं आपको बताता हूँ जिस डेट पे आपको एग्जाम होगी ना, पहले मैं 4 महीने बोलता था, अभी क्या है कि रिसेंटली कुछ ज़्यादा न्यूज़ थी नहीं, तो आप लोग पिछले 6 महीने का, पिछले 6 महीने का करंट अफेयर, ठीक है। और उससे पीछे यानी कि पिछले 12 महीने में, जो पिछले 12 महीने थे एग्जाम, जो मेंस एग्जाम होगा उस डेट के पीछे के बता रहा हूं मैं, उससे पीछे मत लेना, उस डेट से पीछे 12 महीने के अंदर बहुत very important event, very important event, जैसे कोई बड़ा अवार्ड हो गया, जैसे नोबेल प्राइज होता है, रमन मैग्सेसे अवार्ड होता है, ये बड़े प्राइजेस होते हैं, इनके बा-, बारे में बात हो सकती है कहीं पर भी, ठीक है। या फिर कोई ओलंपिक का कुछ हुआ है तो वैसे ओलंपिक तो बहुत पुरानी बात हो गई, ठीक है। या फिर ऐसे कुछ गेम्स वेम्स हुए हैं जिसमें कोई बहुत ही ज़्यादा मतलब इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इवेंट है कि भाई ये तो जनरली पूछा जा सकता है कहीं पर भी, वो आप लोगों को याद करना है, बाकी कुछ भी याद नहीं करना है। ज-, सारा जी के आप लोगों को छः महीने का ही पढ़ना है। अब उसमें भी क्या पढ़ना है आपको, जो बैंक होता है ना, बैंक का करंट अफेयर पूछने का नेचर थोड़ा सा अलग होता है बाकी एग्जाम से, वो ज़्यादा चीज़ें बैंक से रिलेटेड पूछ, जैसे मान लेते हैं आज की ए, मतलब आज कोई भी न्यूज़ आई उसके अंदर बैंक से रिलेटेड तीन न्यूज़ है, मान लो एसबीआई बैंक की कोई न्यूज़ है तो आपके पेपर में हो सकता है वो न्यूज़ आ जाए, कोई बैंक से रिलेटेड न्यूज़ है, फाइनेंस से रिलेटेड न्यूज़ है, बिजनेस से रिलेटेड न्यूज़ है, वो न्यूज़ आप लोगों की ज़्यादा पूछी जाती है एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो अब मैं आपको एक पैटर्न बताता हूँ, जैसे आप करंट अफेयर जब भी पढ़ रहे हो तो उसमें बैंकिंग की न्यूज़ आएंगी, बैंक रिलेटेड करंट अफेयर आएंगे, इन दोनों को मिला के आपके 10 से 15 क्वेश्चन ओवरऑल, अगर दोनों को मिलाओगे तो 10 से 15 क्वेश्चन आप लोगों के टोटल पूछ लिए जाएंगे। मतलब पिछले 6 महीने में जितनी भी बैंक से रिलेटेड न्यूज़ है, कोई बैंक कोई स्कीम निकालता है या फिर कोई बैंक का मर्जर हुआ है पिछले दिनों में, बहुत सारे बैंक मेगा मर्जर हुआ था पीछे, तो कोई बैंक का मर्जर हुआ है या फिर किसी बैंक का प्राइवेटाइजेशन होने की बात चल रही है कुछ बैंक्स की, तो कुछ बैंक का मान लो प्राइवेटाइजेशन हुआ है, ठीक है। तो ऐसी कोई भी अगर न्यूज़ है, मतलब अभी बात चल रही है किसी का हुआ नहीं है, लेकिन मान लो हो जाए किसी बैंक का प्राइवेटाइजेशन तो उसकी न्यूज़, तो इस तरीके से कोई भी बैंक से रिलेटेड न्यूज़, जैसे किसी बैंक ने कोई ऐप लॉन्च की है तो वो भी एक न्यूज़ हो गई, तो वो उन न्यूज़ को आप लोग क्या करना है, शुरू के चार पाँच पाँच दस पेज उसके अलग बनाने पिछले छः महीने के, ऐसे नहीं सब में मिक्स अंदर अंदर लिख दिया, उसको लिख देना आप लोग अलग से बैंक न्यूज़, ठीक है। और उसके नोट्स आप लोगों को अलग से बनाने हैं ताकि क्या करो वो आपको पता रहे कि भाई ये पंद्रह जो दस पंद्रह पेज हैं मेरे ये बड़े इंपॉर्टेंट है, इनमें से इतने दस से पंद्रह क्वेश्चन मेरे आ जाएंगे, तो मुझे इनको रट लेना है अच्छे से। तो उसको रट रटा के बैठ जाओ और जब भी एग्जाम में जाओगे तो वो लिमिटेड कंटेंट, एटलीस्ट वहां से तो कोई कंफ्यूजन पैदा नहीं होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन मत रखो तो इतने मार्क्स तो आ जाएंगे। उसके बाद में देखो न्यू अपॉइंटमेंट्स होते हैं, बैंक के अपॉइंटमेंट आप बैंक वाले सेक्शन में लिखना, नेशनल इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में कोई नई पोस्ट के ऊपर कोई बैठा है या फिर कहीं और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या नेशनल ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर, या फिर कोई बैंक का नया मैनेजर बनाए, डायरेक्टर बनाए, वो सारे नए टाइप के अपॉइंटमेंट्स नेशनल और इंटरनेशनल दोनों के दो तीन क्वेश्चन आप लोगों के आ जाते हैं। फिर इवेंट्स अगर नेशनल इंटरनेशनल मतलब इवेंट्स अगर कुछ होते हैं तो वो आपके तीन से चार क्वेश्चन आ जाते हैं। इकोनॉमी और बिजनेस से रिलेटेड न्यूज़, जैसे एक न्यूज़ बताता हूँ मैं आप लोगों को, जियो के अंदर फेसबुक ने पचास हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, तो इस टाइप की न्यूज़ आप लोगों को बहुत ही जो फेमस जो न्यूज़ हैं आप लोगों की बिजनेस से रिलेटेड वो आप लोगों की न्यूज़ आ सकती हैं। स्पोर्ट्स से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन आ सकते हैं, कोई अवार्ड वगैरह दिया गया है दो तीन क्वेश्चन वहाँ से आ सकते हैं। एक क्वेश्चन ये पक्का आता है, ये स्टैटिक जीके का पोर्शन आ गया अभी, ये तो करंट अफेयर वगैरह का तो ये पोर्शन आप लोगों का खत्म हो गया। स्टैटिक जीके में जैसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और बैंक हेडक्वार्टर, जितने भी इंडिया में बैंक हैं इंटरनेशनल लेवल पे बैंक जैसे डब्ल्यू एच ओ, मतलब डब्ल्यू एच ओ नहीं, वर्ल्ड बैंक का मतलब हेडक्वार्टर कहाँ पे है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जैसे डब्ल्यू एच ओ का ऑर्गेनाइजेशन का है, यूनिसेफ का ऑर्गेनाइजेशन का जो यूनिसेफ है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, अपने बैंक के हेडक्वार्टर, बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ है, बड़ौदा बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है, एसबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ है। इस टाइप के क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। इसका एक क्वेश्चन आता है जनरली, दो भी आ जाते हैं कभी कभी, लेकिन ज़्यादातर डेज एक दिन के बारे में पूछेगा, जैसे पर्यावरण डे, इन्वायरमेंट डे कब होता है, वुमेन्स डे कब होता है, इस टाइप कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है जो आपके छः महीने के अंदर आता है, बस वही देखना है आप लोगों को। इसके अलावा कंट्री एंड करेंसी पूछता है, मतलब किसी एक कंट्री की करेंसी और कैपिटल पूछता है, कंट्री का क्या पूछता है, कैपिटल या करेंसी। आपको क्या करना है, इन छह महीने में जो छह महीने का आप जीके पढ़ रहे हो ना, इन छह महीने में जब आप न्यूज़ पढ़ रहे हो तो जिन जिन कंट्रीज का नाम आपके सामने आ रहा है न्यूज़ के अंदर कि भाई ये वाली कंट्री न्यूज़ में चल रही है, ये वाली कंट्री न्यूज़ में चल रही है, ये वाली, उनकी पंद्रह बीस पच्चीस कंट्रीज की लिस्ट बना लो, उन्हीं में से आप लोगों से पूछा जाएगा, उसका याद कर लो। सभी का दो सौ तीन सबका रटने की जरूरत नहीं है आप लोगों को बिल्कुल भी। सीएम और गवर्नर्स सारे स्टेट्स के बिल्कुल याद करने की जरूरत नहीं है। रिसेंटली जो छः महीने में नियुक्त हुए ना वो, वो याद कर लेना बस, और किसी से सारे होते हैं तो बस कर लेना, लेकिन जनरली कम से कम वो तो होने चाहिए जो नए छः महीने बने। Dams, dams, power plant etcetera आप लोगों के छः से दस क्वेश्चन ये आप लोगों के आते हैं। इसकी पीडीएफ आप कहीं पे देख लेना, कैप्सूल वगैरह इसके मिल जाते हैं। बुक्स एंड ऑथर के एक से दो क्वेश्चन आते हैं। गवर्नमेंट की जो स्कीम्स होती है ना वहाँ पे दो से तीन क्वेश्चन आते हैं, चाहे स्टेट गवर्नमेंट की हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट की हो, ठीक है। समिट्स, ऑपरेशन और कमेटीज के बारे में आता है, जैसे किसी भी चीज़ को एनालाइज करने के लिए कमेटी बना देते हैं, कोई समिट होता है, ठीक है, कोई मिलिट्री का आपस में ऑपरेशंस होते हैं, तो वो उसके बारे में तीन से पाँच क्वेश्चन आ जाते हैं। GDP prediction, ranking in different index of India, मतलब अलग अलग जैसे मैगजीन्स होती है वो भी करती है, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन जीडीपी का प्रेडिक्शन करती हैं, तो वो कितना, किसने कितना प्रेडिक्शन किया, कोई रैंकिंग आती है इंडिया की, उसमें क्या रैंक है, टॉप पे कौन है उसके अंदर, ठीक है, तो वो दो चीज़ें यहाँ पे पूछी जाती हैं। साइंस टेक्नोलॉजी, जैसे नासा की कोई न्यूज़, इसरो की कोई न्यूज़, कोई मान लो किसी ने कोई उपग्रह छोड़ा है, ग्रह छोड़ा है, कोई मिशन है स्पेस से रिलेटेड, तो उसके बारे में क्वेश्चन हो गया। डिफेंस से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। डिफेंस के मतलब क्या होते हैं, एक तो वो होती है युद्ध अभ्यास करते रहते हैं दो दो कंट्री आपस में, तो उस युद्ध अभ्यास का एक तो नाम होता है और कब होता है और कहाँ पे हुआ है, ऐसी दो तीन चीज़ें आप लोगों की डिफेंस से रिलेटेड पूछी जा सकते हैं। तो ये एक ओवरऑल मैंने ओवरव्यू देने का कोशिश किया है, इसमें आप लोगों के मोस्टली क्वेश्चन सारे कवर हो जाएंगे। एक मैंने तरीका बताया किस तरीके से आप लोग जीके को पढ़ सकते हो। अब एक बात ध्यान रखना, मैंने ये पॉइंट्स क्यों बनाए हुए हैं, हर पॉइंट की आप अलग से वो बनाओगे पेज। जैसे किसी भी रजिस्टर में आप लोग बैठ के नोट्स बनाने की कोशिश करते हो तो ऐसे नहीं कि मतलब आ, मतलब कहीं पे भी कुछ भी लिख दिया आप लोगों ने। आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पे एक शुरू में इंडेक्स बना लेनी है, जैसे मान लो आपने शुरू के अंदर एक इंडेक्स इस तरीके से इंडेक्स होती है, उसमें आप पहले नंबर पे डाल दो बैंकिंग की न्यूज़, बैंक रिलेटेड न्यूज़, दूसरे नंबर पे डाल दो स्पोर्ट्स की न्यूज़ या फिर और कुछ न्यूज़, ऐसे पूरा कमेंट डाल दो, आगे पेज नंबर डाल दो, पेज नंबर लिख के। अब आज अगर आप कोई न्यूज़ पढ़ रहे हो, अगर बैंक की न्यूज़ आई है आज की न्यूज़ के अंदर आपके सामने, तो आप उसको बैंक वाले सेक्शन में लिखोगे। अगर स्पोर्ट्स से रिलेटेड तो आप स्पोर्ट्स से रिलेटेड लिखोगे, अगर डेज में है तो डेज से रिलेटेड लिखोगे। तो अलग अलग इस तरीके से कॉलम बना, अलग अलग चैप्टर आप लोगों को क्रिएट कर लेने, उसमें तो आपस में कंफ्यूजन नहीं होगा, मिक्स नहीं होंगी चीज़ें, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को इसको नोट्स बनाने हैं ताकि याद रहे चीज़ें, लास्ट में जाके कंफ्यूजन नहीं पैदा हो।
उम्मीद करता हूँ ये आप लोगों को इतना समझ में आ गया होगा। चारों सब्जेक्ट के बारे में मेरे को जितना नॉलेज था, जितना मैं आप लोगों को बता सकता था मेरे एक्सपीरियंस से, उतना मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। और maths reasoning में मैंने आपको बता दिया है कि आप लोग मेरा कोर्स फॉलो कर सकते हैं ऐप के ऊपर या फिर Unacademy Plus पे फॉलो कर सकते हैं। Unacademy Plus पे आपको एक एक्स्ट्रा फायदा होगा कि आपको बाकी टीचर्स भी मिल जाएंगे, बाकी सब्जेक्ट के, जीए के, इंग्लिश के बहुत सारे टीचर हैं वहाँ पे, तो उनको भी आप लोग उनसे भी गाइडेंस ले पाएंगे। मेरे से ही सिर्फ maths reasoning पढ़ रहा है तो आप ऐप पे जा सकते हो, ठीक है। बाकी के लिए मैंने आपको मोबाइल नंबर दिया हुआ था। अब सबसे पहले बात करते हैं Mock test, कैसे प्रैक्टिस करना चाहिए Mock test. तो सबसे पहले आप कोई भी Mock test ले लो प्रैक्टिस के लिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन उनको मार्क्स को दिल पे मत लिया करो कि सर मेरे तो इतने ही मार्क्स आ रहे हैं, उसमें बस इंप्रूवमेंट लाने की कोशिश करते रहा करो। अलग अलग लेवल, मतलब कोई ए, किसी एक्स वाई जेड कंपनी का Mock test ले तो वो बहुत हाई लेवल पे जाता है, कोई एग्जाम लेवल पे जाता है, तो इधर उधर थोड़ा बहुत रहता है, तो उसमें आपको टेंशन नहीं लेना है, उससे ज़्यादा ही स्कोर होगा आपका एग्जाम के अंदर, ये मान के चलो आप लोग, ठीक है। कहीं से भी Mock test ले सकते हो, लेकिन अगर आपको हमारा कंटेंट लेना है तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप लोग चाहते हैं तो bankers point mock dot com, ठीक है, ये एक वेबसाइट है, इसके ऊपर हमने भी Mock test अवेलेबल कराए हुए, बहुत अफोर्डेबल प्राइस में J&K Bank के Mock test इसके अंदर हैं, ठीक है, स्पेशली डिजाइन किए हुए। और इसके अंदर आप लोगों को लगभग लगभग पता नहीं तीन सौ सत्तर रुपये के आसपास की प्राइस अभी हमने रखी हुई है। इसमें बारह सौ प्लस टेस्ट, ठीक है, सभी एग्जाम के test, I P S, P O, clerk, S B I P O, सबके टेस्ट मिल जाएंगे। मतलब कोई टेस्ट आपको लेने की जरूरत नहीं है, इसके अलावा कंटेंट के बारे में सोचना ही नहीं है। jk bank की टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी, तो बहुत ही सस्ते अफोर्डेबल प्राइस में इसको बनाया हुआ। अगर आपको बाकी जगह पे थोड़ा महंगा लगता है फिर नहीं ले पा रहे, तो ये बहुत इस वेबसाइट पे बहुत अफोर्डेबल प्राइस में आप लोगों को मिल जाएगा, तो यहाँ से आप लोग ले सकते हो, ठीक है भाई। अब आ जाते हैं कि भाई Mock test ले लिया, Mock test लगाना चालू कर दिया। Mock test लगाते तो टाइम लगता है, एक डेढ़ घ-, मतलब एक घंटे का तो पेपर होता है, उसके बाद उसमें और भी टाइम देना होता है। तो अगर हम लोग सही तरीके से Mock test नहीं दे रहे हैं ना, तो आप ये मान के चलो कोई फ़ायदा नहीं है उस टाइम को, मतलब उस टाइम को ख़राब करने में कोई मतलब नहीं है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा, सबसे पहले आप लोग टॉपिक वाइज पढ़ो, ऐसे नहीं पहले दिन ही Mock test लेके बैठ गए, टॉपिक वाइज पढ़ लो। सेवेंटी परसेंट जब आप syllabus खत्म कर लो ना, तो एटलीस्ट उसके बाद Mock test देना स्टार्ट करना है, ठीक है। अब देखो टॉपिक वाइज टेस्ट अगर आपको हमारी वेबसाइट में मिलेंगे तो वो दे सकते हो आप हर टॉपिक पढ़ने के बाद में, लेकिन ओवरऑल जो टेस्ट होता है एग्जाम का वो टॉपिक वाइज सत्तर परसेंट पढ़ने के बाद में ही दो। तीन चार चीज़ें देखने की जरूरत है। Mock test हर किसी को अपने अपने तरीके से हेल्प करता है, मतलब आपकी हेल्प Mock test अलग तरीके से करेगा, क्योंकि Mock test एक कमी बताने का जरिया है, वो आप में कमी निकालेगा कि आप में ये कमी है, तू ये गलती कर रहा है, ठीक है, तो मेरी गलती अलग हो सकती है, किसी और स्टूडेंट की अलग हो सकती है गलती, तो वो आपकी कमियां निकालता है, तो वो कमी आप लोगों को पता चलती है Mock test से, ठीक है। वो कैसे पता चलेगी वो आगे बात करेंगे। आप लोग क्या करते हो, Mock test को Mock test की तरह नहीं लेते हो। जैसे बीच में कोई फोन आ गया तो कई लोग उठा लेते हैं, व्हाट्सएप का रिप्लाई देते हैं, बीच के अंदर ही पॉज कर देते हैं, कहीं और किसी ने आवाज़ दे दी वहाँ चले जाते हैं। जब Mock test दे रहे हो तो सबको घर में सबको बोल के बैठो भाई मैं Mock test दे रहा हूँ, अभी एक घंटा कोई मुझे नहीं छेड़ेगा। एक घंटे तक आप लोगों को अच्छे से Mock test को अच्छे से मतलब तैयार करना है और एक घंटे के लिए आप यही मान के चलो कि रियल एग्जाम है, एक्चुअल एग्जाम की तरह उस Mock test को देना है आप लोगों को, बिल्कुल नहीं देना है। मतलब ऐसा नहीं होना है कि भाई सिर्फ तीसरा point, don't take test for the sake of taking test. मतलब कई लोग अब आत्मसंतुष्टि के लिए भाई हाँ ठीक है मैं तैयारी कर रहा हूँ तो मैंने टेस्ट दे दिया, उसके लिए नहीं, एक्चुअल एग्जाम की तरह आप लोगों को टेस्ट देना पड़ेगा। अब आप लोगों को ये टेस्ट क्या बताएंगे, ये टेस्ट आप लोगों को ये बताएंगे कि this test will not be tell you how good you are. ये टेस्ट आपको ये नहीं बताएंगे कितने अच्छे हो आप लोग। आप इसमें मार्क्स लेके ये मत सोचा करो कि मेरे तो इतने मार्क्स आ गए तो मैं तो एकदम बढ़िया हूँ, नहीं। इस टेस्ट का मतलब ये होता है कि आप कितने कमजोर हो, कहाँ पे आपकी वीकनेस है, आपको कहाँ बेटर हो सकते हो आप लोग, but how you can be better. Mock test आपको ये बताते हैं कि कहाँ पे आप लोग और अच्छा कर सकते हो। आप अपनी कमियां देखो, जैसे आपने कितने टाइप की मिस्टेक्स होती हैं, सिली मिस्टेक्स होती हैं, मतलब कैलकुलेशन मिस्टेक होगी, कॉन्सेप्ट आता था जल्दबाजी में कुछ गलत टिक कर दिया, जल्दबाजी में कुछ गलत सोच लिया, कुछ ऐसी सिली मिस्टेक्स होती हैं, ठीक है। कुछ आपको पता ही नहीं होता ये क्वेश्चन कैसे होगा, तो जहाँ पता नहीं होता उसको फिर पता करो कि उस टॉपिक में से उस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे। जहाँ सिली मिस्टेक्स होती है वहाँ ध्यान दो कि मैं ये मिस्टेक कर रहा हूँ, उसको अगले टेस्ट में नहीं होनी चाहिए। और जैसे पहले Mock test में आपसे मान लो दस मिस्टेक हुई कोई, अब अगले Mock test में वो दस मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। अगर अगले Mock test में भी ये दस मिस्टेक आप लोग रिपीट कर रहे हो तो मतलब क्या निकला पहले वाले Mock test देने का। Mock test का मतलब ये होता है कि आपको बेहतर कैसे बनना है, तो वो आप ध्यान रखना है। आपको ये मत देखा करो कि मैं कितना अच्छा हूँ Mock test से पता लगेगा मेरे कितने मार्क्स आ सकते हैं। Mock test से आपको ये पता लगेगा कि आप और अच्छा कैसे बन सकते हो, और अच्छा आप कैसे कर सकते हो Mock test के अंदर, ठीक है। तो वो आप लोग पता कर सकते हो वहां से कि कितना अच्छा आप लोग कर सकते हो। अपनी कमियां देखो और उसको सुधारते हुए चले जाओ। बीस Mock test दोगे तो धीरे धीरे कमियां सुधरती चली जाएंगी, ठीक है। वो कमियां कैसे होंगी, एनालाइज करो आप टेस्ट को, तो वहां से दूर होंगी। Learn from your mistakes and don't keep repeating them. जैसे मैंने ऑलरेडी बताया कि मिस्टेक से सीखो, अगले टेस्ट में फिर मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। और आप लोगों को ये पता लग जाएगा कि कहाँ पे आप स्ट्रोंग हो, कहाँ पे आप कमज़ोर हो, तो उसी हिसाब से आप पेपर को कर सकते हैं। और आप Mock test में एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं कि देखो मैंने इस तरीके से Mock test को अटेम्प्ट किया, मैंने ये वाले टॉपिक के क्वेश्चन पहले किए, ये वाले टॉपिक के क्वेश्चन पहले किए, तो मेरा थोड़ा स्कोर बढ़ा है, तो मुझे यही अप्रोच रखनी है। उसमें थोड़ा चेंज करके देखो अप्रोच में, यार इससे और भी अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। तो धीरे धीरे इस तरीके से आप लोगों को Mock test अपने अंदर से ज़्यादा रिस्पॉन्स ला के देंगे, अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करवाएंगे Mock test. लेकिन एक्चुअल एग्जाम की तरह देना है, प्रॉपर एनालाइज करना है, कमियां निकालनी है और उनको सुधारना है। इतना काम कर लोगे तो Mock test देने का फायदा होगा। और Mock test बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है किसी भी बैंक की तैयारी करने के लिए। Mock test के बिना अच्छी तैयारी बिल्कुल भी नहीं हो सकती है, इस बात का आप लोग ध्यान दे लीजिएगा। तो आपको Mock test लगाना स्टार्ट करना है। पहले एक डेढ़ महीने में आप लोग, महीने भर में आप लोग सत्तर परसेंट syllabus पढ़ लो, जिसका पढ़ा हुआ है वो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद में Mock test देना स्टार्ट कर दो। एग्जाम के जब पंद्रह दिन बच जाए ना, तो कम से कम आपको डेली एक Mock test देना है। अब आपको इतने मतलब पचास सौ Mock test एक जगह तो मिलेंगे नहीं, तो आप कहीं से भी और जगह से भी ले सकते हो। अब कोई Mock test नहीं परचेज करना चाहते तो उसके लिए भी एक उपाय बताता हूँ। जैसे आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको एक या दो Mock test फ्री मिलेंगे, तो वो अटेम्प्ट कर लो। फिर आप किसी और की वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पे भी एक दो डेमो के टेस्ट होते हैं, वो दे लो। ऐसे करके पता नहीं कितनी वेबसाइट्स खुली हुई हैं, तो आप लोग दस बीस टेस्ट तो आपको ऐसे ही फ्री में मिल जाएंगे, तो वहाँ से प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। कहीं से ही मत छोड़ो, ठीक है। और जहाँ से आप बीस पच्चीस टेस्ट ले लेते हैं एक जगह से, वहाँ पर पूरा प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। तो ऐसे Mock test भी खूब सारे अवेलेबल हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अनअकैडमी पे अगर आप लोग प्लस में आते हैं तो आपको वहाँ पे Mock test भी साथ में मिल जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही था। Best of luck for your examination. 20 जून को जैसे ही कोई अपडेट आएगा आपके एग्जाम के बारे में, कुछ नया अगर चेंजमेंट होगा तो मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा, लेकिन आप तैयारी आज से ही जारी कर दीजिएगा और अच्छे से लग जाओ। अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके सामने आई है, आगे का फिर कुछ पता नहीं है। और कई लोग बहुत 2 साल से वेट कर रहे हैं, 2018 में जिन्होंने अप्लाई किया था, तो वो तो इतनी कमर कस लो कि जाने नहीं देना है इस बार बस, ठीक है। और अच्छी खासी वैकेंसीज है, 1500 क्लर्क में नंबर अच्छा है, चाहे पीओ में 350 वैकेंसीज ही हैं, थोड़ा कंपटीशन ज़्यादा रहेगा, लेकिन क्लर्क में काफ़ी वैकेंसीज हैं। तो अपने लेवल को देख के उसी हिसाब से तैयारी करो कि भाई मैं पीओ फाइट कर सकता हूँ तो आप पीओ करो। आपको लगता है कि मेरी करंट तैयारी के हिसाब से ज़्यादा टाइम नहीं बचा है तो मुझे क्लर्क की फाइट करना तो क्लर्क की तैयारी करो, ठीक है। और अगर आप अच्छे syllabus तैयार कर सकते हो तो आपको अलग अलग तैयारी करने की जरूरत नहीं है, दोनों अटैम्प्ट ले सकते हो आप लोग, ठीक है। तो पूरा मैंने डिटेल में यहाँ पे समझा दिया है। अब लास्ट में एक इंपॉर्टेंट बात कि अगर किसी को कोई टॉपिक पढ़ना है कि सर ये वाले टॉपिक में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं जरूर एनालाइज करूंगा। जैसे कल मैंने एक वीडियो डाला था एज के ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चन डाले थे, उसमें कई सारे स्टूडेंट ने बोला है कि सर पार्टनरशिप पढ़ा हुआ, पार्टनरशिप नहीं पढ़ा हुआ, तो हम नेक्स्ट वीडियो उसी का हम लोग तैयार कर रहे हैं। तो आप लोग कमेंट्स करेंगे, उनको एनालाइज करके जरूर से ये चीज़ बताई जाएगी आप लोगों की। Thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया।